हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो माई चैनल फैमली विलोग ब्यूटी में आप सभी का स्वागत है और आज मैंने एक संटैन की वीडियो बनाई है जिसके लिए मैंने लिया कॉफी फाउडर वन से टूटी स्पून लिया क्योंकि फुल बॉडी फुल बॉडी वाइटनिंग पैक इसके लिए इसको संटेन रोव करने के लिए मैंने बना आए को दॉड़ा है और ये जोड़ा सुझाओा होटा रखा रखा तो मुक्राइब के लिए जो भी अश्रे में डाला है कर दिale है क्योंकि जो बीज़ेंट जॉसमें डाला है इस मिल्कुल में सब्सारा आपकि को मे कज़ए दूसरे इसकार स सबस्क्राइब करने काम करता है तो यह अच्छे से हमraушने इन सके ने काम करता है in Vloglla कॉ में दाने काम और मैंनी तो 5 मेरट तक गड़ें क्योंकि अच्छे से मिक्स हो जाए का सबस्क्राइब उन्हें इस काम करता है नहीं हिで करता है मेरी हाथ इक्तम इसने में एक दिम गोरे नहीं बर बहुत ज्यादा फर्क पड़ाता है और यह मैं अपने हाथ पर लगा के दिखा रही हूं नीबू से लगाएंगे क्योंकि नीबू से लगाने से और अच्छा फायदा है क्योंकि नीबू जो है हमारी टैन रिमूब क करने का काम करते हैं और यह मौजब ऐसा होरा समर में इसकीन ज्यादा टैन हो जाती है तो इसको किस साग मतलब अपनी स्कीन की केर करने के लिए सौरी और टैन को रिमूब करने के लिए यह ने बनाया है तो मैं अच्छे से इसको अपने हाथ पर लगाऊंगी पांच में तक कर रहे हैं और अपने पैरों पर भी कर रही हो यह आप फुल अपने बॉड़ी पर पूरी पर भी लगा सकते हैं मैंने पूरे दोनों पैरों पर अपने पैच्छे से लगा लिया है पांच मेर्ट तक आप करेंगे इसको आपका रिचल्ट अपने आप ही देख जाएगा एक पार में इतना चर्चल्ट आया है अगर आपको एक तमफाइट पैट चाहिए और आपकी शादी होने वाली है और आपके हाथ पर काले हो रहे हैं और आपको मेर्डिक्र पैडिक्र करवाने का टायम है आप जाते पसंद नहीं करते पारा जाना तो आप इस पैक को जरूर लगाए मैं 100% कारंटी से बोल रहे हूं कि आपकी जो संटैन है वो रिमूव हो जाएगा आपके पैर आपके पूरी बोडी जो है वो एक तम चमकने लगेगी तो इस पैक को आप पैरे पर इस ना सुरू कर दिया था नीवू भी अ कि एक पैर पर लेकर लिया है इस वाली दूसरे पर लेकर ने दूसरे पर लागांगी में है अब दूसरे पर लागा रहे हूं यह जुनिक होते हैं बहुत जाता काल ले जाते हैं डाग पड़ जाते हैं वुटनों के निवू जो होते हैं तो हम इन पर अच्छे से नीवू के सेंगे और ज्यादा लगाएंगी जो यह मतलब दीरे दीरे साफ होने लगे और यह नकूनों पर अच्छे से रिगड़ रहे हैं मैं लीवू जो कि यह मतलब नकून इक्तम साफ हो जाएं नेल्स उसके बाद मैं नेल पिंट रिमूव करूंगी नहीं नेल पिंट लगाऊंगी दुबारा से तो अच्छे से मैं लगा रहे हूं और यह काले पड़ गए तो इनको भी साफ कर गए थी और मचे से लगा चुकी हूं और आप मेरे पैर देख सकते हैं वह सिर्फ मैनत हुआ है अभी मोस्टराजर भी नहीं लगाया एक्तम साफ हो गया है अगर आपको मेरी वीडियो चलेगे तो प्लिस लाइक करें सिस्क्राइब और कमेंट करें बा